नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel JARDHARI CLASSES में। दोस्तों यहाँ पे Uksssc का यहाँ पे एक लेटेस्ट नोटिफिकेशन आया है बड़े दिनों बाद, और यह दिनांक 9 नवंबर 2022 यानी आज का ये लेटेस्ट अपडेट है। अपडेट दोस्तों आपका संबंधित है जो फॉरेस्ट गार्ड एग्जाम हुआ था 2020-21 में, उसका ये अपडेट है। अब देखो अपडेट क्या है। उत्तराखंड अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के विज्ञापन संख्या 10 दिनांक 21 मई 2018 के द्वारा विज्ञापित पद वन आरक्षी, जो ये फॉरेस्ट गार्ड का एग्जाम है पिछला वाला, के पदों पर सीधी भर्ती हेतु जारी विज्ञा-, विज्ञप्ति के क्रम में आयोग द्वारा दिनांक 16 फरवरी 2020 एवं दिनांक 14 फरवरी 2021 को वन आरक्षी के पदों पर लिखित प्रतियोगी परीक्षा आयोजित की गई है। सूची है कि लिखित परीक्षा के संबंध में माननीय उच्च न्यायालय में योजित याचिका संख्या इतने के तहत श्री ओमवीर चौधरी बनाम उत्तराखंड राज्य व अन्य रिट याचिका संख्या अमित कुमार बनाम उत्तराखंड राज्य व जो भी यहाँ पे रिट याचिका है इसका विवरण यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे देखो विज्ञप्ति संख्या 8 दिनांक 16/6/2022 के द्वारा पदनाम वन आरक्षी पद कोड 102 के अंतर्गत कुल 9 अभ्यर्थियों का औपबंधिक श्रेष्ठता सूची जारी की गई है। तो यहाँ पे दोस्तों जो पिछला, अ, वन आरक्षी का जो एग्जाम हुआ था तो उसका यहाँ पे समय समय पर उसकी औपबंधिक सूची जारी की जाती है। तो 9 अभ्यर्थियों का यहाँ पे नाम जारी किया गया है और ये 9 अभ्यर्थी अभी नीचे लिस्ट दी गई है उसकी, तो उनके यहाँ पे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन से संबंधित ये अपडेट दिया गया है Uksssc ने। तो उत-, उक्त परीक्षा के संबंध में माननीय उच्च न्यायालय द्वारा दिनांक 2/3/2022 को पारित आदेश एवं शासन के पत्र संख्या 988 दिनांक 25/8/2022 के प्राप्त निर्देशों के क्रम में आयोग द्वारा उपरोक्तानुसार दिनांक 16/6/2022 को जारी श्रेष्ठता सूची में सम्मिलित 9 अभ्यर्थियों के अभिलेख सत्यापन हेतु दिनांक 15/11/2022 की तिथि निर्धारित की जाती है। तो यहाँ पे जो अभ्यर्थी हैं वो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या ऑफिशियल वेबसाइट में जाके ये नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे पूरा विवरण दिया गया है कि क्या-क्या उन अभ्यर्थियों को, अ, लाना है और कितने बजे तक आना है। और यहाँ पे देखो आयोग कार्यालय के कार्यालय ज्ञापन संख्या 480/2022 दिनांक 9/6/2022 के क्रम में पदनाम वन आरक्षी पद कोड 102 के पद हेतु कुल 9 अभ्यर्थियों का परीक्षा परिणाम जारी किया जा रहा है। और ये दोस्तों यहाँ पे लिस्ट जारी की गई है, ठीक है, ये यहाँ पे लिस्ट जारी की गई है। और यहाँ पे देखो आप मार्क्स यहाँ पे देख सकते हैं, रिटर्न एग्जाम 57 67 रैंक, ठीक है, ये रैंक थी। और ये है नॉर्मलाइज मार्क्स 81 74 73 68 68 67, कुल मिला के लगभग 63 के ही ऊपर हैं। तो ये यहाँ पे रिट-, जो नॉर्मलाइज मार्क्स हैं वो भी बताए गए हैं और ये अभ्यर्थियों के नाम यहाँ पे जारी किए गए हैं Uksssc के द्वारा। तो ये अभ्यर्थी जिनका यहाँ पे औपबंधिक श्रेष्ठता सूची में नाम आया है तो वो अपना डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करा सकते हैं।